नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल ज्ञान री बातां। मैं सविता। आज इस वीडियो में हम जयप्रकाश नारायण पर निबंध देखेंगे। शुरू करने से पहले आपके अपने चैनल ज्ञान री बातां को सब्सक्राइब करें व लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए शुरू करते हैं। जयप्रकाश नारायण जी का प्रारंभिक जीवन। जयप्रकाश नारायण का जन्म 11 अक्टूबर 1902 को बिहार के सारण जिले के सीताबदियारा गांव में हुआ। उनके पिता का नाम हरसुल दयाल श्रीवास्तव और माता का नाम फूल रानी देवी था। वो अपनी माता पिता की चौथी संतान थे। जब जयप्रकाश नौ साल के थे तब वो अपना गांव छोड़ कॉलेजिएट स्कूल में दाखिला लेने के लिए पटना चले गए। स्कूल में उन्हें सरस्वती, प्रभा और प्रताप जैसी पत्रिकाओं को पढ़ने का मौका मिला। उन्होंने भारत भारती, मैथिली शरण गुप्त और भारतेंदु हरिश्चंद्र के कविताओं को पढ़ा। इसके अलावा उन्हें भागवत गीता पढ़ने का भी अवसर मिला। 1920 में जब जयप्रकाश 18 वर्ष के थे तब उनका विवाह प्रभावती देवी से हुआ। विवाह के उपरांत जयप्रकाश अपनी पढ़ाई में व्यस्त थे, इसलिए प्रभावती को अपने साथ नहीं रख सकते थे। इसीलिए प्रभावती विवाह के उपरांत कस्तूरबा गांधी के साथ गांधी आश्रम में रही। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के भाषण से प्रभावित होकर उन्होंने पटना कॉलेज छोड़कर बिहार विद्यापीठ में दाखिला ले लिया। बिहार विद्यापीठ में पढ़ाई के पश्चात सन 1922 में जयप्रकाश आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका चले गए। अमेरिका जाकर उन्होंने जनवरी 1923 में बर्कले विश्वविद्यालय में दाखिला लिया। अमेरिका में अपनी पढ़ाई का खर्चा उठाने के लिए उन्होंने खेतों, कंपनियों, रेस्टोरेंटों इत्यादि में कार्य किया। इसी दौरान उन्हें श्रमिक वर्ग के परेशानियों का ज्ञान हुआ और वे मार्क्स के समाजवाद से प्रभावित हुए। इसके पश्चात उन्होंने एमए की डिग्री हासिल की, पर पीएचडी पूरी नहीं कर सके क्योंकि माताजी की तबीयत ठीक न होने के कारण उन्हें भारत वापस लौटना पड़ा। भारत वापसी और स्वाधीनता आंदोलन। जयप्रकाश नारायण जब उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका से लौटे तब स्वतंत्रता संग्राम तेजी पर था। धीरे धीरे उनका संपर्क जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी से हुआ और वो स्वतंत्रता संग्राम का हिस्सा बने। 1932 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जब गांधी नेहरू समेत अन्य महत्वपूर्ण कांग्रेसी जेल गए तब उन्होंने भारत के अलग अलग हिस्सों में आंदोलन को दिशा दी।
ब्रिटिश सरकार ने अंततः उन्हें भी मद्रास में सितंबर 1932 में गिरफ्तार कर लिया और नासिक जेल भेज दिया। नासिक जेल में उनकी मुलाकात Patwardhan, M R Masani, Ashok Mehta, M H Dantwala और सी के नारायण स्वामी जैसे नेताओं से हुई। इन नेताओं के विचारों ने कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की नींव रखी। जब कांग्रेस ने 1934 में चुनाव में हिस्सा लेने का फैसला किया, तब कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी ने इसका विरोध किया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ आंदोलन का नेतृत्व किया और ऐसे अभियान चलाए जिससे सरकार को मिलने वाला राजस्व रोका जा सके। इस दौरान उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और नौ महीने की कैद की सज़ा सुनाई गई। उन्होंने गांधी और सुभाष चंद्र बोस के बीच मतभेदों को सुलझाने का प्रयास भी किया। सन 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान वे हजारीबाग जेल से फरार हो गए थे। आज़ादी के बाद और आपातकाल आज़ादी के बाद कई सरकारों ने घोटाले और षड्यंत्र किए, जिनसे देश और समाज का बहुत नुकसान हुआ। देश में महंगाई, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी व्याप्त थी। ऐसे समय में जयप्रकाश नारायण ने आगे आकर युवाओं के माध्यम से जनता को एकत्रित किया। उन्होंने कहा, ये सारी समस्याएं तभी दूर हो सकती है जब संपूर्ण व्यवस्था बदल दी जाए और संपूर्ण व्यवस्था के परिवर्तन के लिए क्रांति, संपूर्ण क्रांति आवश्यक है। उनके अहिंसावादी आंदोलन की सूरत को देखकर कुछ लोगों ने उन्हें आज़ाद भारत के गांधी की उपाधि दी थी। जेपी आंदोलन बिहार से शुरू होकर पूरे भारत में कब फैल गया पता ही नहीं चला। जेपी एक जमाने में कांग्रेस के सहयोगी थे, लेकिन आज़ादी के लगभग दो दशक बाद आई इंदिरा गांधी सरकार के भ्रष्ट व अलोकतांत्रिक तरीकों ने उन्हें कांग्रेस और इंदिरा के विरोध में खड़ा कर दिया। इसी बीच सन 1975 में अदालत में इंदिरा गांधी पर चुनाव में भ्रष्टाचार का आरोप साबित हो गया और जयप्रकाश ने विपक्ष को एकजुट कर उनके इस्तीफे की मांग की। इसके परिणाम स्वरूप प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने राष्ट्रीय आपातकाल लागू कर दिया और जेपी समेत हजारों विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया। जनवरी 1977 को इंदिरा गांधी सरकार ने आपातकाल हटाने का फैसला किया। मार्च 1977 में चुनाव हुए और लोकनायक के संपूर्ण क्रांति आंदोलन के चलते भारत में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी। निधन। आंदोलन के दौरान ही उनका स्वास्थ्य बिगड़ना शुरू हो गया था। आपातकाल में जेल में बंद रहने के दौरान उनकी तबीयत अचानक 24 अक्टूबर 1976 को खराब हो गई और 12 नवंबर 1976 को उन्हें रिहा कर दिया गया। मुंबई के जसलोक अस्पताल में जांच के बाद पता चला कि उनकी किडनी खराब हो गई थी, जिसके बाद वो डायलिसिस पर ही रहे। जयप्रकाश नारायण का निधन 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी को पटना में मधुमेह और हृदय रोग के कारण हो गया।